ক্লিক করুন অ্যাপের বেল আইকনে আর সাবস্ক্রাইব করুন ABP Ananda. সব সময় থাকুন খবরে।
জম্মু কাশ্মীর ও হিমাচল প্রদেশে তুষারপাত। শ্রীনগরে প্রবল তুষারপাতের জেরে সংলগ্ন হাইওয়েগুলিতে বন্ধ যান চলাচল, স্বাভাবিক জনজীবন বিপর্যস্ত, বিঘ্নিত টেলিফোন ও বিদ্যুৎ পরিষেবা। হিমাচল প্রদেশেও ভারী তুষারপাত হচ্ছে।
फिसलन बढ़ गई है और
কুলুতে মানালির কাছে সোলাং নালায় সকাল থেকে বরফ পড়ছে।
कश्मीर घाटी में मौसम ने करवट ली है और ज़बरदस्त बर्फबारी जो है वो श्रीनगर में भी शुरू हो गई है। मौसम विभाग की तरफ से जो चेतावनी पहले ही जारी कर दी गई थी उसके अनुसार 6 तारीख से लेके 8 तारीख तक पूरी कश्मीर घाटी में भारी बर्फबारी की जो पेशनगोई की गई थी वो सच साबित हुई है। और इस समय भी श्रीनगर में देख सकते हैं कि कितनी भारी मात्रा में बर्फ आसमान से ज़मीन पर गिर रही है। बता दें कि लगातार दूसरे साल इस बार नवंबर के महीने में ही बर्फबारी हुई है। पिछले साल भी 3 नवंबर को पहली बर्फ गिरी थी और इस साल सात नवंबर, छः और सात नवंबर को ही ये पहली बर्फ गिरी है। मौसम विभाग का ये भी कहना है कि अगले 48 घंटों तक फिलहाल कश्मीर घाटी में मौसम में कोई सुधार नहीं होगा और बर्फ इसी तरीके से गिरती रहेगी। लेकिन वक्त से पहले होने वाली इस बर्फबारी के पीछे जो है ग्लोबल वार्मिंग और मौसम में आए बदलाव को भी कारण माना जा रहा है, क्योंकि पिछले साल जिस तरीके से 3 नवंबर को बर्फ गिरी थी उसके चलते सेब के बगीचों को अच्छा खासा नुकसान पहुंचा था, क्योंकि अभी भी ज़्यादातर पेड़ों पर जो है पत्ते हैं, पत्तों पर जब भारी मात्रा में बर्फ गिरती है तो पेड़ टूट जाते हैं। और इसी के चलते इस बार भी यही आशंका जताई जा रही है कि भारी बर्फबारी से ना सिर्फ पेड़ों को नुकसान होगा बल्कि जो आने वाले दिनों में जिस तरीके का जो तापमान बनेगा उससे अगले सीजन पर भी इसका असर पड़ सकता है। लेकिन फिलहाल जो खुशी की बात यह है कि भारी बर्फबारी से जो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे जो धूल मिट्टी हवा में हो गई थी, जो खुश्क मौसम था वो टूट गया है। लेकिन इसका उल्टा असर उत्तर भारत में पड़ेगा, क्योंकि कश्मीर घाटी में पड़ने वाली बर्फ से बढ़ने वाली ठंड का असर उत्तर भारत में पड़ेगा, जहां पर धुंध और कोहरे से लोगों को एक बार फिर जूझना पड़ेगा, जिससे एक बार फिर दिल्ली के आसपास के शहरों में स्मॉग बढ़ सकता है। हालांकि मौसम विभाग का ये कहना है कि सात तारीख के यानी आठ तारीख के कल के बाद मौसम में थोड़ा सुधार होगा और उससे अगले कुछ दिनों तक मौसम में सुधार रहेगा। लेकिन उसके बाद एक और वेस्टर्न डिस्टर्बेंस कश्मीर घाटी की तरफ आएगा, जिससे और ज्यादा बर्फ गिर सकती है। हालांकि पर्यटकों के लिए ये अच्छी खबर है, जो दृश्य इस समय समूची कश्मीर घाटी दे रही है। बर्फ की चादर में पूरी कश्मीर घाटी लिपटी हुई है और लगातार आसमान से भारी बर्फ गिर रही है। कैमरामैन अरशद हुसैन के साथ आसिफ कुरैशी, ABP news, श्रीनगर।